वेलकम टू हरी टेकनिकल दोस्तों आज हम लोग सीखेंगे कि एलेडी बाद सर्कीट में यह जो बिरीज एक्टिफायर लगा रहता है इसको किस तरह से टेस्ट करें और इसका सही तरीका क्या है इसको टेस्ट करने का और कैसे पैचाने की यह खराब है तो दोस्तों वीडियो में U- Hak प्लास पर spreads दूंगा ऊपर यह जुझे सो नहीं करना चाहिए तो देखिए दोस्तों कोई बेलिज तो नहीं करना है उसके बात में दोस्तो यह जो माइनस है उससाइड में उसका उपर में बलेक वाला प्रोड़क्ट दूँगा और यह दोनों लेंग में लगाऊंगा तो कोई भी भेलूसो नहीं करना चाहिए तो देखिए कोई भी भेलूसो नहीं कर रहा है और तो तो इसके बाद में दोस्तो आपको क्या करना है कि इसका opposite direction में इसको test करना है जैसे कि यह देखिए यह plus है तो इसका जगा में minus दूँगा और इसका उपर वाला में test करूँगा तो value so करना चाहिए तो दोस्तो देखिए इस पर वी कुछ value so क्या है फिर next वाला पर लगाऊंगा उस पर भी value so करेगा तो यह देखिए इस पर भी value so कर रहा है तो इसका मतलब यह bridge rectified सही है फिर next जो और next वाला जो है जो उधर में आपका minus है इसका उपर में हम लोग plus राखेंगे और इस पर फि कर रहा है तो समझिए कि आपका bridge rectifier एकदम सही है और एक और तरीका है इस दोनों लेक पर आप इस तरह से राख सकते हैं तो देखिए कोई भी value so नहीं कर रहा है ठीक है तो इस तरह से आप check कर सकते हैं कोई bridge rectifier led bulb में लगा हो या आप कोई भी charger में लगा हो तो किसी भी bridge rectifier इसको दोस्तो SMD bridge rectifier बोला जाता है तो अगर यह SMD bridge rectifier अगर सही है तो इस तरह से चेक किजेगा खराब है तो इस तरह से चेक किजेगा जिससे आपको पता चले इसका सही तरीका क्या है इस तरह से आप चेक करके पता कर सकते हैं कि मेरा यह bridge rectifier सही है कि खराब है तो दोस्त तो वीडियो पसान आया तो चैनल को सस्क्राइब कीज़े लाइक कीज़े, सेर कीज़े, कमेट कीज़े और दोस्तो बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिए Thank you for watching Hari Technica Thanks